हाँ भाई, चालू करें। क्या टॉपिक है आज का? आज का टॉपिक है Transformer. Transformer हम सब जानते होंगे। सिटी में अगर बात करें तो हर गली मोहल्ले के बाहर Transformer लगा रहता है। गांव की बात करें तो गांव के बाहर Transformer लगा रहता है। क्या ज़रूरत है आखिर Transformer की? भाई करंट तो आ ही रहा है, करंट तो आ ही रहा है, वोल्टेज सप्लाई तो आ ही रही है, फिर बीच में Transformer आखिर क्या ज़रूरत पड़ी कि गांव के बाहर Transformer लगा दे रहे हैं, मोहल्ले से पहले Transformer लगा दे रहे हैं? हम्म? अच्छा, वोल्टेज ज़्यादा आ रहा है उसको कम करने के लिए। ग्यारह हज़ार की लाइन, हाँ बोलते हैं ना, ग्यारह हज़ार की लाइन आ रही है, बाईस हज़ार की लाइन आ रही है, ऐसा बोलते हैं। बाईस हज़ार वोल्ट, ग्यारह हज़ार क्या होता है? वोल्ट होता है, उसको कम करने के लिए, ठीक है, मानते हैं। अच्छा, तो ग्यारह हज़ार बाईस हज़ार की वोल्ट आ रही है तो क्यों कम कर रहे हैं? डायरेक्ट घर तक ले आए? हाँ, अगर डायरेक्ट घर तक ले आएंगे तो इतना हाई वोल्टेज रहेगा तो सब जितने भी अप्लायंसेस हैं इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स वो क्या हो जाएंगे? फटके फ्लावर। ठीक। अच्छा, तो ग्यारह हज़ार क्यों लाते हैं? अरे जहाँ से भी इलेक्ट्रिसिटी आ रही है, हमको मालूम है कि हमारे घर में जो होम अप्लायंसेज यूज होते हैं इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स, वो 240 वोल्ट पे वर्क करते हैं। ठीक है, वो ऐसे ही बनाए जाते हैं कि 240, 220 से 240 वोल्ट पे वर्क करें। ठीक है, तो ऐसा भी तो कर सकते हैं कि जहाँ से वोल्टेज आ रहा है वो 220 से 240 वोल्ट भेजें वहाँ से, बट ऐसा क्यों नहीं? क्यों ग्यारह हज़ार भेजते हैं, बाईस हज़ार भेजते हैं? देखो, ग्यारह बाईस हज़ार भेजने के पीछे का पर्पज़ ये है कि अगर वहाँ से 240 वोल्ट से, अरे सैकड़ों किलोमीटर दूर से चला आ रहा है, हज़ार किलोमीटर दूर से इलेक्ट्रिसिटी, और 240 वोल्ट वहाँ से भेजेंगे, रास्ते में इतनी जगह उसके यूजेस रहेंगे, अदर अदर जगह उसका कंजम्पशन होगा इलेक्ट्रिसिटी का, तो पता चला आते आते तो बिल्कुल ना के बराबर हो जाएगा। हाँ, मान लो 500 किलोमीटर दूर से लाइट आ रही है, यहाँ पे हम हैं और रास्ते में ही जितना भी इलेक्ट्रिसिटी थी सारा खत्म, हमारे तक पहुँचते पहुँचते बिल्कुल ख़त्म, यहाँ तो जुगनू भी नहीं जल रहा है। हम्म? इसलिए क्या करते हैं, हाई वोल्टेज की सप्लाई दी जाती है, ग्यारह हज़ार बाईस हज़ार, ठीक। और गली मोहल्ले के बाहर, गांव के बाहर क्या किया जाता है, Transformer लगा दिया जाता है। वो Transformer क्या करता है, ये हाई वोल्टेज को क्या करता है, लो वोल्टेज में कन्वर्ट कर देता है। मतलब जो भी ग्यारह हज़ार बाईस हज़ार आ रहा है उसको क्या करेगा, 220 से 240 वोल्ट में कन्वर्ट कर देगा। अब वो 220 से 240 वोल्ट जो है, ठीक है, ऐसे समझते हैं, मान लो ग्यारह हज़ार की लाइन आ रही है, ग्यारह हज़ार वोल्ट आया, यहाँ पे हमारा घर है, क्लियर? अब डायरेक्ट ग्यारह हज़ार घर तक आएगा तो फिर जितने भी इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस हैं वो सारे के सारे फट जाएँगे, ख़राब हो जाएँगे। तो अब क्या करते हैं, गांव से पहले ही एक Transformer, क्या करेंगे, गांव से पहले ही एक क्या करेंगे, Transformer रख दिया जाता है। Transformer, ये Transformer क्या करेगा, इस ग्यारह हज़ार को चेंज कर देगा। यहाँ पे कितना आएगा, ग्यारह हज़ार वोल्ट, और निकलेगा कितना यहाँ से, दो सौ चालीस वोल्ट। अब घर तक कितना वोल्टेज आएगा, दो सौ चालीस वोल्ट। अब वो दो सौ चालीस वोल्ट यूज हो जाएगा। क्लियर? ये ग्यारह हज़ार को दो सौ चालीस में कर रहा है, इसका मतलब वोल्टेज को क्या कर रहा है, Transformer कम कर रहा है। वोल्टेज को Transformer क्या कर रहा है, कम कर रहा है। इसका मतलब Transformer का वर्क क्या है, वोल्टेज को कम करना। हम्म? नहीं, Transformer वोल्टेज को कम करता है, बट ऐसे भी Transformer होते हैं जो वोल्टेज को अप भी करते हैं। जो Transformer वोल्टेज को, जैसे ये Transformer क्या किया, ग्यारह हज़ार को किसमें कन्वर्ट किया, टू फोर्टी वोल्ट में, ग्यारह हज़ार वोल्ट को टू फोर्टी वोल्ट में कन्वर्ट किया। इसका मतलब ये कौन सा Transformer हो गया, स्टेप डाउन। मतलब क्या किया, ये ये वोल्टेज को कम कर दिया। क्लियर? अगर कोई Transformer है वो एक सौ बीस वोल्ट को चेंज कर दे रहा है दो सौ बीस वोल्ट में, क्या किया, ये वोल्टेज को बढ़ा दिया, तो इसको क्या बोल देंगे, स्टेप अप। तो Transformer कितने तरह के, दो तरह के, स्टेप डाउन या फिर step up. Step down transformer कहाँ यूज होता है, हमारे गली मोहल्ले में, सिटी की बात करें, गांव में बात करें तो क्या होता है, गांव के बाहर Transformer जो यूज होता है वो कैसा Transformer है, स्टेप डाउन Transformer है। हाई वोल्टेज इलेक्ट्रिसिटी जो आती है उसको कम करता है, दो सौ चालीस, दो सौ बीस वोल्टेज में करके और घर तक आएगा वो। ठीक। अच्छा, Transformer और भी कहीं यूज होता है, कहीं देखे हो, अरे मोबाइल का जो चार्जर है उसमें भी Transformer यूज होता है। ठीक है, घर में एलसीडी वगैरह लगती हैं, सीडी होती है, हाँ टीवी, उसमें भी Transformer का यूज होता है। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस की बात, बात करें अगर, तो कोई छः वोल्ट पे वर्क करता है, कोई आठ वोल्ट पे वर्क करता है, six volt, eight volt, twelve volt, इतने कम कम वोल्टेज पे वर्क करते हैं। जबकि घर तक अगर ये आएगा तो कितना आएगा, दो सौ बीस से दो सौ चालीस वोल्ट आ रहा है, तो चार्जर वगैरह जो है ये सब तो जल जाना चाहिए, बट नहीं जलता ना। क्या होता है उसमें Transformer होता है, वो Transformer क्या करेगा, दो सौ चालीस वोल्ट को भी और कम कर देगा, छः वोल्ट, आठ वोल्ट, दस वोल्ट, जो भी रिक्वायरमेंट होती है वो हो जाएगी। क्लियर? तो हर जगह चाहे चार्जर की बात करें, टीवी की बात करें, सीडी की बात करें, तो कौन सा Transformer होता है, स्टेप डाउन Transformer. क्लियर? अच्छा, स्टेप अप Transformer भी कहाँ पे यूज होगा? अरे स्टेबलाइजर देखे होगे, स्टेबलाइजर, हाँ बचपन में जो टीवी होती थी, बड़ी डिब्बा जो होती थी ना, डब्बा वाली टीवी, स्टेबलाइजर लगाया जाता था ऊपर। क्या काम करता था वो? अगर कम वोल्टेज आए तो थोड़ा सा वोल्टेज बढ़ा दे। अच्छा, घर में भी अगर कम वोल्टेज आता है तो स्टेबलाइजर लगा के रखा जाता है। हाँ, स्टेबलाइजर क्या करता है, थोड़ा कम वोल्टेज है तो उसको फिर क्या करता है, बढ़ा देता है। ठीक है, तो उस Transformer को क्या बोल देंगे, स्टेप अप Transformer. क्लियर? अच्छा, अब बात करते हैं कि वर्क कैसे करता है Transformer. ग्यारह हज़ार को दो सौ चालीस में, दो, एक सौ बीस को दो सौ बीस में, मतलब ज़्यादा वोल्टेज को कम वोल्टेज में, कम वोल्टेज को ज़्यादा वोल्टेज में कैसे कन्वर्ट कर देता है। क्लियर? उसके बारे में देखते हैं।
ठीक। अच्छा, बात करें Transformer होता क्या है, Transformer क्या होता है? Transformer एक नॉन रोटेटिंग इलेक्ट्रिकल मशीन है। क्या है? नॉन रोटेटिंग इलेक्ट्रिकल मशीन। ठीक है, मशीन की बात करते हैं जनरली तो हमारे दिमाग में एक बात आती है, मशीन है तो मतलब कुछ घूम रहा होगा, उसमें कुछ घूमने वाला होगा, बट Transformer में तो ऐसा कुछ होता नहीं है जो घूमे, इसीलिए इसको नॉन रोटेटिंग इलेक्ट्रिकल मशीन बोलते हैं। क्लियर? Transformer मेनली क्या क्या होता है Transformer में? प्राइमरी वाइंडिंग, ठीक, सेकेंडरी वाइंडिंग, ठीक, और कोर। तीन चीजें कौन कौन सी होती हैं? प्राइमरी वाइंडिंग, सेकेंडरी वाइंडिंग और कोर। क्लियर? अब इन तीनों चीज को समझते हैं कि एक्चुअल में ये क्या है। ठीक, ये क्या हो गया? ये हो गया आपका प्राइमरी वाइंडिंग। क्या हो गया ये? प्राइमरी वाइंडिंग। और ये क्या हो गया? Secondary winding. क्लियर? वाइंडिंग का मतलब कुछ नहीं, वाइंडिंग मतलब क्या है, ऐसे ही किसी भी कंडक्टर को क्या करें, ऐसे ही उसको घुमा दें, सर्कुलर पाथ में कर दें, वही वाइंडिंग। ठीक, ये बनता किसका है? मेनली Transformer में जो वाइंडिंग की जाती है उसमें यूज किया जाता है क्या? कॉपर। क्या यूज किया जाएगा? Copper. Clear? Primary winding, secondary winding में जो <clears throat> यूज किया जाता है मटेरियल, वो मटेरियल किसका बना होता है? कॉपर का बना होता है। ठीक, प्राइमरी वाइंडिंग में क्या होता है? इनपुट। इनपुट का मतलब जो बाहर से सप्लाई आई है, जो सप्लाई इलेक्ट्रिसिटी की बाहर से आई है वो कहाँ पे आएगी? प्राइमरी वाइंडिंग में आएगी। कहाँ पे आएगी? प्राइमरी वाइंडिंग में आएगी। क्लियर? तो इसको मान लें जो सप्लाई बाहर से आई है वो कैसी सप्लाई है? प्राइमरी वोल्टेज। सप्लाई जो आई है वोल्टेज होगा ना, तो इसको क्या बोल देंगे? Primary voltage. अच्छा, ये सेकेंडरी वाइंडिंग है, ये आउटपुट देगा, इसको बोलेंगे सेकेंडरी वोल्टेज। ठीक है, क्या बोलेंगे इसको, सेकेंडरी वोल्टेज। अच्छा, अब खेल शुरू होता है कि आखिर कैसे काम Transformer कर रहा है। समझते हैं, समझते हैं यहाँ पे समझो, यहाँ पे जब प्राइमरी वोल्टेज आया, प्राइमरी वाइंडिंग में जब एक्सटर्नल वोल्टेज बाहर से आया, वो कैसा होगा, वो हाई भी हो सकता है, लो भी हो सकता है। अभी हम ये नहीं बता रहे हैं कि वो हाई है या ये भी नहीं कह रहे हैं लो है। मान लीजिए कोई भी यहाँ पे क्या है, वोल्टेज की सप्लाई आई। जब वोल्टेज की सप्लाई यहाँ पे आएगी, जब वोल्टेज की सप्लाई यहाँ पे आएगी तो क्या होगा, यहाँ पे करंट का फ्लो होगा, होगा ना, इस वाइंडिंग से क्या होगा, करंट का फ्लो होगा। अच्छा, Transformer किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है, मैग्नेटिक इंडक्टिव इफेक्ट या फिर मैग्नेटिक इंडक्शन बोलेंगे। मैग्नेटिक इंडक्शन प्रिंसिपल पे Transformer क्या है, बेस्ड है। मैग्नेटिक इंडक्शन क्या होता है, अरे कुछ नहीं, किसी भी कॉइल के पास में मान लो क्या है, ये कॉइल है, इसमें निडल लगा हुआ है, क्लियर। इस कॉइल के पास में जब हम किसी मैग्नेट को, मैग्नेट में दो पोल होते हैं, नॉर्थ और साउथ पोल, जब किसी मैग्नेट को इस कॉइल के पास में लाएँगे और यहाँ से लेके जाएँगे, मतलब ऑसिलेट कराएँगे, जब किसी कॉइल के पास में कंडक्टिंग कॉइल होना चाहिए, तब क्या होगा कि इसमें इंड्यूस्ड करंट या फिर ईएमएफ क्या होगा, जनरेट होगा। ये जो नीडल लगा है वो फ्लक्चुएट करेगा। इससे हमको ये पता चल जाता है कि इस मैग्नेट की वजह से एक सिंपल कंडक्टर वाइंडिंग कर दिए जिसका उसमें क्या हो रहा है, करंट प्रोड्यूस हो रहा है। मैग्नेट की वजह से किसी कंडक्टर में जो करंट प्रोड्यूस होता है इसी को बोल देते हैं मैग्नेटिक इंडक्शन। तो हमारा Transformer भी इसी प्रिंसिपल पे बेस्ड है, क्लियर। अच्छा, अब जब यहाँ पे करंट का फ्लो होगा इस वाइंडिंग के थ्रू, इस वाइंडिंग के थ्रू क्या होगा, करंट का फ्लो होगा। जब करंट का फ्लो यहाँ पे होगा तब मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट होंगे, ठीक। क्या होंगे, मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होंगे, यहाँ से जनरेट होंगे। अरे भाई होंगे कि नहीं होंगे बोलो यार, होंगे ना। मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होंगे यहाँ पे, जनरेट होंगे, ठीक। अब ये जो मैग्नेटिक फ्लक्स प्राइमरी वाइंडिंग में जनरेट हुआ है, समझना, जो मैग्नेटिक फ्लक्स प्राइमरी वाइंडिंग में जनरेट हुआ है, ये देखो उसका डायरेक्शन है, मैग्नेटिक फील्ड का क्या है, डायरेक्शन है। ये फ्लक्स कहाँ पे आएगा, सेकेंडरी वाइंडिंग में भी आएगा, कुछ सेकेंडरी वाइंडिंग में जाएगा, और ये एक्चुअल में क्या है, कुछ इधर भी जा रहा है, कुछ दूसरे डायरेक्शन में जा रहा है, कुछ ही क्या होगा कि यहाँ से अगर बात करें तो कुछ ही क्या होगा, ये सेकेंडरी वाइंडिंग से होके निकलेगा। मतलब सेकेंडरी वाइंडिंग जो है इसमें से फ्लक्स का जो अमाउंट है, जो मैग्नेटिक फ्लक्स यहाँ से जनरेट हो रहे हैं, वो कितने यहाँ से निकलेंगे, बहुत ही कम अमाउंट में निकलेगा। ठीक, अब जब फ्लक्स कम अमाउंट में निकलेगा तो ये फ्लक्स की वजह से ही क्या हो रहा था, इंड्यूस्ड ईएमएफ या फिर करंट बन रहा है। इंड्यूस्ड ईएमएफ या फिर करंट जो है वो किसकी वजह से बन रहा है, इसी फ्लक्स की वजह से बन रहा है। ये फ्लक्स जब यहाँ पे बहुत कम ही अमाउंट में पहुँच रहा है तो यहाँ पे ईएमएफ कितना बनेगा, बहुत ही कम। ईएमएफ कम तो करंट कम, करंट कम तो वोल्टेज कम। तो हमको जितनी सप्लाई चाहिए उतना मिल ही नहीं रहा है, हमको सप्लाई कितना मिल रहा है, बिल्कुल ना आगे बराबर सप्लाई मिल रहा है। तो हम क्या करेंगे कि ऐसा कुछ करें कि यहाँ जो मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट हो रहा है, यहाँ पे जो मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट हो रहा है वो इधर उधर ना जा करके और ये वाइंडिंग्स के थ्रू ही पास हो। ठीक है, हम क्या करें, ऐसा कुछ करें कि ये जो मैग्नेटिक फ्लक्स यहाँ पे बन रहा है वो मैग्नेटिक फ्लक्स इसी वाइंडिंग से होके पास हो। तो हमने क्या किया अब कि एक आयरन का कोर, क्या किया, एक आयरन का कोर यहाँ पे इंसर्ट कर दिया। ठीक है, अब जब आयरन का कोर इसमें हम इंसर्ट कर देंगे तो अब जो यहाँ पे मैग्नेटिक फ्लक्स बन रही है वो इधर उधर ना जाकर के इसी रास्ते से होके जाएगी। क्यों? क्योंकि आयरन है, कंडक्टर है, इसको एक रास्ता मिल गया, पाथ मिल गया, इसी रास्ते से होके मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होगी, गुजरेगी। अब मैग्नेटिक फ्लक्स इसी रास्ते से होके जाएगी और सारी की सारी मैग्नेटिक फ्लक्स जो यहाँ पे बन रही है वो सारी मैग्नेटिक फ्लक्स सेकेंडरी वाइंडिंग तक पहुंचेगी। क्लियर? तो अभी जो ये फ्लक्स थे जो अदर साइड चले जा रहे थे वो अब इधर उधर ना जा करके कहाँ से जाएँगे, ये कोर से होके जाएँगे। कहाँ से होके जाएँगे, ये कोर से होके जाएँगे। ठीक है, मिटाल दें इसको, अरे बोलो भाई मिटाल दें। ठीक है, अब यहाँ पे जो फ्लक्स बन रहा था वो यही कोर से होके जाएँगे। ठीक, अब जब कोर से होके यहाँ से मैग्नेटिक फ्लक्स जाएगा तो इसी मैग्नेटिक फ्लक्स की वजह से क्या हो रहा है, इंड्यूस्ड ईएमएफ हो रहा है। इंड्यूस्ड ईएमएफ की वजह से यहाँ पे करंट प्रोड्यूस हो रहा है। कहाँ पे, सेकेंडरी वाइंडिंग में। सेकेंडरी वाइंडिंग में जब यहाँ पे करंट प्रोड्यूस हो रहा है तो यहाँ पे आउटपुट हमको मिल जा रहा है सेकेंडरी वोल्टेज के रूप में। ठीक, अब हमने क्या किया, ये आयरन का रॉड जो हमने लगाया है, समझना इस चीज को, आयरन का रॉड, मान लो ये आयरन का रॉड है, इसी को पूरा ऐसे हमने लगा दिया, थिकनेस क्या है, ज्यादा है। अब आयरन का रॉड थिकनेस ज्यादा, मान लें क्या ये है रॉड, ठीक, इसका टीएस देखते हैं, ये हो गया थिकनेस, आयरन की रॉड का क्या हो गया थिकनेस। एक टर्म सुने होंगे Eddy current, क्या Eddy current, Eddy current क्या होता है, एक्सटर्नल करंट, मेन करंट ना होकर के एक जो एडिशनल करंट होता है जो मैग्नेटिक लाइंस के परपेंडिकुलर जनरेट होता है, ठीक है, उसको बोलते हैं Eddy current. एडिशनल करंट होता है, मेन करंट नहीं होता है। वो क्या होता है कि जब भी ज़्यादा स्पेस पाएगा, ज़्यादा जगह पाएगा तो उतने ही ज़्यादा फलेगा फूलेगा। मतलब जितनी ज़्यादा सरफेस एरिया इसको यहाँ पे मिल जाएगा उतना ही ज़्यादा Eddy current बनेगा। और Eddy current जब बन रहा है तो मेन करंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। समझो समझो, मैग्नेटिक फ्लक्स जा रही है, मैग्नेटिक फ्लक्स इंड्यूस ईएमएफ बनाएगी, इंड्यूस ईएमएफ करंट। अब ये मैग्नेटिक फ्लक्स की वजह से Eddy current बन रहा है, Eddy current मैग्नेटिक लाइंस के परपेंडिकुलर, मैग्नेटिक लाइन के परपेंडिकुलर बन रहा है। ये Eddy current जितना ज़्यादा बनेगा मेन करंट उतना ही कम, और हमको तो यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए। हमको क्या चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए। लॉस हम चाह ही नहीं रहे हैं, लॉस कौन चाहता है यार, जनरल लाइफ में भी कोई लॉस नहीं चाहता है, ठीक। तो अब इस Eddy current को जब जितना ज़्यादा स्पेस मिल जाएगा Eddy current उतना ही ज़्यादा बनेगा। Eddy current को समझते हैं, Eddy current मतलब भंवर, एडी मतलब होता है भंवर। भंवर देखे होगे ना, अरे सी में देखो या फिर नदी वगैरह में, रिवर वगैरह में देखो, कहीं पे घूमने लगता है पानी एक प्लेस पे सर्कुलर पाथ में रोटेशन करने लगता है वाटर, उसी को बोलते हैं भंवर, ठीक है। अच्छा एयर की बात करें, एयर भी देखते बवंडर बोलते हैं ना उसको, ऐसे घूमने लगता है इसी प्लेस पे, तो वही Eddy current मतलब एक सर्कुलर पाथ में मोशन करने लगे करंट, उसी को बोल देते हैं Eddy current. अच्छा सर ठीक है, समझ में आया Eddy current, बट क्यों बना, बना क्यों आखिर? अरे समझो यार, ये आयरन है, कंडक्टर है, कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। जब यहाँ से मैग्नेटिक फ्लक्स निकलेगी तो इलेक्ट्रॉन्स एक्साइटेड स्टेट में आ जाएंगे, जब इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में आ जाएंगे तो रोटेट करने लगेंगे, जब इलेक्ट्रॉन रोटेट करने लगेंगे जितना बड़ा स्पेस होगा उतना ही ज़्यादा रोटेट करेंगे, उतना ही बड़ा सर्कुलर पाथ बनाएंगे, जितना बड़ा सर्कुलर पाथ उतना ही ज़्यादा Eddy current. वो Eddy current transformer में एज ए लॉस काउंट किया जाता है, एज ए लॉस, ठीक है। जितना ज़्यादा Eddy current बनेगा उतना ही क्या होगा, यहाँ पे लॉस होगा मेन करंट का। तो Eddy current के लॉस को मिनिमाइज करने के लिए हमारी कोशिश क्या रहेगी, Eddy current जो हो रहा है, बन रहा है, लॉस हो रहा है, उसको क्या करें, कम से कम करें ताकि हमें मेन करंट ज़्यादा मिले। तो उस लॉस को कम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, सोचो सोचो यार, इस लॉस को कम करने के लिए क्या करें, अगर सरफेस एरिया ज़्यादा तो लॉस ज़्यादा, क्या करें, सरफेस एरिया को हम कम कर दें, सरफेस एरिया को कम कर देंगे तो Eddy current छोटा बन पाएगा, जब छोटा बनेगा तो लॉस कम होगा। अरे बुझो, बुझा कि नहीं बुझा, जब सरफेस एरिया कम हो जाएगा, कम सर्कुलर पर, तो Eddy current का लॉस कम, समझे, फिजिक्स है फिजिक्स, ठीक है। तो लॉस क्या हो जाएगा यहाँ पे, कम, ठीक। अब कैसे इसको सर, अब सर बात आती है कि ये रॉड जो है आयरन का, इसके रेडियस को कैसे हम कम कर दें। अरे बेवकूफ़, मानो, मान लो क्या है कि कोई इतना रेडियस का रॉड था, अब हमें क्या करना है सर, इतने ही रेडियस का हमको यूज करना है, लेकिन हमें रेडियस कम कर देना है। अरे तो क्या करें, देखो छोटे छोटे आयरन के रॉड को यूज कर लें। अब जब छोटे छोटे आयरन के रॉड को यहाँ पे यूज कर लेंगे तो Eddy current सब में बनेगा, सर्कुलर पाथ कम बनेगा, Eddy current कम बनेगा। लेकिन हमें तो जितनी रिक्वायरमेंट थी डायमीटर की वो तो हमको मिल ही रही है, इसलिए हम क्या करते हैं, जो रॉड यहाँ पे यूज किए हैं, जो रॉड यहाँ पे हमने यूज किया है उसको कैसे यूज करते हैं, बहुत सारे कम डायमीटर के रॉड को एक दूसरे के पैरेलल रख देते हैं। ठीक है, क्या करते हैं, जैसे ये एक रॉड, इसके ऊपर एक रॉड, इसके ऊपर एक रॉड, इसके ऊपर एक रॉड, ऐसे ही रखते चले जाते हैं। मान लो ये रॉड है, इतना थिकनेस हमको चाहिए था, चार रॉड हमने लगा दिया, डायमीटर क्या हो गया कम, डायमीटर कम, सर्कुलर पाथ कम, सर्कुलर पाथ कम, Eddy current बनना कम हो जाएगा। क्लियर? अरे बूझा कि नहीं बूझा? बूझा, ठीक है। तो अब क्या करते हैं हम लोग कि ये जो आयरन का रॉड था, ये एक रॉड ना लगा करके बहुत से पतले पतले रॉड्स लगा दिए जाते हैं। क्या करते हैं, बहुत से पतले पतले कम थिकनेस के थिन थिन रॉड लगा दिए जाते हैं। तो सर अब बात आई, जब छोटे इसमें पतले पतले रॉड लगा दोगे तो सब आपस में मिलके फिर से एक ही तरह का कंडक्टर हो जाएगा। अच्छा अच्छा ठीक है, बात तुम्हारी सही है। तो क्या देखेंगे करेंगे यहाँ पे, जब एक रॉड है तो इसको लेमिनेट कर देंगे, फिर जब दूसरा रॉड रखेंगे वो भी लेमिनेट, तीसरा रहेगा वो भी लेमिनेट। जब रॉड लेमिनेट रहेगा तो इसके अंदर से जो इसके अंदर से जो करंट का फ्लो हो रहा है, क्या वो लीक कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि ये लेमिनेट हो चुका है। समझे कि नहीं समझे? यस। क्या करते हैं कि अब इस पतले पतले जो रॉड्स हैं उसको क्या करते हैं, लेमिनेट कर देते हैं। लेमिनेट करके एक पूरा गट्ठर, और वो गट्ठर ही ऐसे पूरा लगा दिया जाता है। देखे होगे स्टेबलाइजर वगैरह बचपन में तोड़े होगे तो स्टेबलाइजर तोड़े होगे तो उसमें से निकला होगा आयरन का रॉड इस शेप का, हाँ ऐसे ऐसे निकलता है ना। अरे बस वही है, बहुत सारे रहते हैं एक दूसरे के ऊपर, वही चीज़, बस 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 समझ में आ गया। ठीक, अब जब रॉड लगा देंगे तो अब रेडियस कम, रेडियस कम तो Eddy current का बनना कम, Eddy current बनेगा कम तो लॉस कम, तो मेन जो करंट है उसका सप्लाई क्या हो जाएगा, ज़्यादा। क्लियर? Eddy current समझ में आया? अब आते हैं मेन टॉपिक की तरफ। अब जब सेकेंडरी वाइंडिंग में फ्लक्स पहुंचा तो ये फ्लक्स क्या करेगा, ईएमएफ इंड्यूस करेगा, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ईएमएफ की वजह से करंट बनेगा, वोल्टेज, और आउटपुट यहाँ पे मिल जाएगा, जिसको हम एज ए अपने काम के लिए क्या करेंगे, डोमेस्टिक पर्पज से या फिर इंडस्ट्रियल पर्पज से क्या करेंगे, यूज कर लेंगे। ठीक है, तो इसको क्या बोलें, primary voltage, secondary voltage, primary winding, secondary winding. इसको क्या बोलेंगे, कोर। किसका बना है ये, आयरन, स्टेनलेस स्टील आयरन, इसी का बनता है ये। सिलिकॉन की कोटिंग की जाती है, ठीक है, लेमिनेशन किया जाता है सिलिकॉन और स्टील का। क्लियर? अच्छा सर, आप बता रहे थे कि Transformer का काम होता है वोल्टेज को कम करना या फिर वोल्टेज को ज़्यादा करना, तो कैसे यहाँ पे हम समझेंगे वोल्टेज कम हुआ ज़्यादा हुआ, ऐसे समझेंगे। देखो यहाँ पे नंबर जोड़ो कितना है वाइंडिंग, एक दो तीन चार पाँच छः, नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं सिक्स, मतलब अगर इसको मान लें एन वन, इसको मान लें N two, number of turns कितने हैं N one upon V one is equal to N two upon V two, number of turns कितने हैं यहाँ पे सिक्स, वी वन कितना है मतलब प्राइमरी वोल्टेज, वीपी भी बोल सकते हैं इसको, या फिर वी वन बोल दें, चलो वीपी लिख दे रहे हैं, अरे तुम लोग बहुत बड़े वाले हो, ठीक है, यहाँ पे वीपी लिख दिए तो यहाँ पे वीएस लिख दिए, यहाँ पे number of turns of primary winding and number of turns of secondary winding, clear. अब यहाँ पे वीपी की बात करें, मान लिए यहाँ पे कितना था 240 वोल्ट, कितना था 240, 240 वोल्ट, अरे वाह। प्राइमरी वोल्टेज कितना है 240 is equal to secondary number of winding, एक दो तीन चार, अरे वाइंडिंग नंबर ऑफ वाइंडिंग यार जितने बार इसको रोटेट किए हैं बस कुछ नहीं, एक दो तीन चार, क्या हो जाएगा ये चार। वोल्टेज, सेकेंडरी वोल्टेज कितना है, अरे सर वही तो हमको मालूम करना है, वही तो हमको पता नहीं है। अगर हमको सेकेंडरी वोल्टेज पता चल जाए, अगर वैल्यू 240 से ज़्यादा, इसका मतलब स्टेप अप, 240 से कम तो क्या होगा स्टेप डाउन, तो वी एस ऐसे ही लिख देंगे, क्लियर। सॉल्व करेंगे आगे क्या हो जाएगा, six into V S is equal to four into two forty, अरे बूझा कि नहीं बूझा, V S is equal to four into two forty upon six, अच्छा सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स फोर्टी जा टू फोर्टी, तो फोर्टी फोर जा वन सिक्सटी, अरे सर वन सिक्सटी वोल्ट आंसर आ गया। इसका मतलब यहाँ पे वोल्टेज जो मिल रहा है कितना मिल रहा है वन सिक्सटी मिल रहा है, और यहाँ पे वोल्टेज कितना दिया गया था टू फोर्टी दिया गया था, दो सौ चालीस दिया गया, और मिल कितना रहा है एक सौ साठ वोल्ट मिल रहा है। सर वोल्टेज कम हो गया। अरे बेटा तो वोल्टेज कम हो गया तो इसका मतलब क्या है, ये कौन सा Transformer है, स्टेप डाउन Transformer है। कैसा Transformer, स्टेप डाउन Transformer है, ठीक है। पानी बहुत जरूरी है, ऐसा पढ़ाएँगे दोबारा जिंदगी में पढ़ना नहीं पड़ेगा, लिख लो, आत्मा में उतार देंगे आज, ठीक। तो कैसा Transformer है, स्टेप डाउन Transformer है, क्योंकि वोल्टेज जो है वो कम हो गया। अच्छा सर तो इसका यूज, अरे शुरू में ही तो बताया था यूज, घर मोहल्ले गली के बाहर गांव के बाहर जो Transformer यूज होता है वो कैसा Transformer है, स्टेप डाउन Transformer है। मोबाइल वगैरह में जो चार्जर वगैरह यूज होता है, सीडी टीवी में जो होता है Transformer यूज, वो कौन सा है, स्टेप डाउन Transformer है, क्योंकि वोल्टेज जो है वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। कैसा Transformer हुआ ये, स्टेप डाउन Transformer, ठीक है, बूझा। अच्छा सर तो स्टेप अप कैसे होगा, अरे बेवकूफ कुछ नहीं, यहाँ का नंबर ऑफ वाइंडिंग क्या करो कम कर दो, यहाँ का नंबर ऑफ वाइंडिंग क्या करो ज़्यादा कर दो, वोल्टेज ज़्यादा आ जाएगा, स्टेप अप हो जाएगा, समझे, बना के दिखाएं, समझो इधर साइड में आओ, चलो इधर आओ। देखो हमने मान लिया एन वन की वाइंडिंग है ट्वेंटी, और N2 की वाइंडिंग है, मतलब ये प्राइमरी हो गया, ये सेकेंडरी हो गया, इसकी है 40। यहाँ पे वाइंडिंग मान लिया मैंने 20, यहाँ पे मान लिया 40, वाइंडिंग्स क्या हो गए, बढ़ गए। सेकेंडरी की बात कर रहे हैं हम, समझना। वोल्टेज सप्लाई जो आया प्राइमरी में, यहाँ पे जो सप्लाई आया हमने मान लिया फिर से कितना आया, मान लिए 200 वोल्ट आया। अब बताइए सर, अरे हम क्या बताएं, तो तुम भी बता सकते हो यार कितना वोल्टेज आउटपुट में मिलेगा। Simple formula, N one upon V one, N two upon V two. अरे तुम लोग बहुत बड़े वाले गधे हो, एन वन वी वन मतलब एन पी और V P, primary voltage primary winding. N one की वैल्यू कितनी रहेगी, एन पी की वैल्यू ट्वेंटी अपान लिख दें ना तो तुम लोग तो भाई कहोगे समझ नहीं आया, ठीक है। अब बुझा, ट्वेंटी वी पी की वैल्यू कितनी है, two hundred is equal to N S की वैल्यू, एन एस की वैल्यू कितनी है, अरे फोर्टी, और वी एस तो बतानी है, वी एस बराबर क्या हो जाएगा, V S is equal to, इधर इसको ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे, इधर ले जाएंगे टू हंड्रेड इंटू फोर्टी, तो V S is equal to क्या हो जाएगा, two hundred into forty upon twenty. हुआ कि नहीं हुआ? अरे जीरो से जीरो काट दो, टू को फोर से काट दो, आया टू, और टू हंड्रेड को टू से मल्टीप्लाई कर दो, कितना हो गया फोर हंड्रेड वोल्ट। सेकेंडरी वोल्टेज कितना आया, फोर हंड्रेड वोल्ट। दे कितना रहे थे, दो सौ वोल्ट। दे कितना रहे थे, दो सौ वोल्ट, मिला कितना, फोर हंड्रेड वोल्ट। अरे सर ये क्या बात हुई, यहाँ तो वोल्टेज बढ़ गया। हाँ बेटा वोल्टेज बढ़ गया, तो कौन सा Transformer हो गया, स्टेप अप Transformer हो गया। स्टेबलाइजर जो यूज होता है घर में, वोल्टेज को क्या करता है, बढ़ा देता है। समझे कि नहीं समझे, बुझा? अच्छा, तो खेल किसका है, खेल सिर्फ नंबर ऑफ वाइंडिंग्स का है। नंबर ऑफ वाइंडिंग्स यहाँ पे घटा दोगे वोल्टेज घट जाएगा, नंबर ऑफ वाइंडिंग्स बढ़ा दोगे वोल्टेज बढ़ जाएगा। प्रूफ हो गया, समझ आ गया, मैथमेटिकल प्रूफ हो गया। थोड़ा सा थ्योरेटिकल पोर्शन पाँच मिनट में वो भी कवर कर देते हैं, फिर Transformer आज के बाद कभी ना भूलना, ना ही याद करना, आत्मा में घुसेगा, याद कर लो। चलिए इसको ऐसे ही रहने देते हैं, थोड़ा सा रफ कर लेते हैं। थोड़ा सा क्या करेंगे, रफ करेंगे। क्यों करेंगे बताते हैं, बताते हैं। काहे बात जल्दी काहे को है भाई, किस बात की जल्दी, हम्म बताते हैं क्यों नहीं पूरा रफ किए। अच्छा सर आप समझा दिए, हम समझ गए, लेकिन हमने तो देखा Transformer बड़े से डिब्बा की तरह होता है। अरे बेवकूफ़ो होता है, हम भी मानते हैं, ठीक है, डिब्बा की तरह होता है। ऐसे देखे हो? अरे नहीं सर, उसमें तो कुछ ऐसे भी लगा रहता है। अरे ठीक है, नहीं सर वहाँ पे कुछ ऐसे भी रहता है, ऐसे भी रहता है कुछ। अब हो गया? अरे नहीं सर, वहाँ पे हमने देखा था कुछ ऐसे भी था।
अरे अब हो गया? अरे नहीं सर, यहाँ पे हमने देखा था कुछ ऐसे भी था। अरे अब हो गया? हाँ सर, अब वैसे ही लग रहा है। हाँ वैसे ही लग रहा है। मेन जो रोल था वो अंदर किसका था? वाइंडिंग और कोर का था। ये तो खाली एक डब्बा बना दिया गया है इसको रखने के लिए, इसको इसके अंदर केप्ट करने के लिए, रखने के लिए। लेकिन इसका भी एक मेन रोल है। क्या है समझो। क्या होता है कि जब Transformer कंटिन्यू वर्क करता रहता है, तो हम बात करेंगे फैन की, बात करें बल्ब की, किसी भी इलेक्ट्रिकल डिवाइस की, क्या होता है टाइम के साथ साथ वो हीट अप कर जाता है, गर्म हो जाता है। अगर ज़्यादा गर्म हो गया तो फटके फ्लावर हो जाएगा। तो इसको कूल रखना भी बहुत ज़रूरी है। अगर ये कूल नहीं रहेगा तो मामला गड़बड़ हो जाएगा, Transformer जल जाएगा। और आजकल तो और देखो मजे की बात, अगर एक बार Transformer जला तो महीने भर बत्ती गुल, Transformer उड़ बत्ती गुल। ठीक है, तो अब हम लोग क्या करेंगे कि ये पूरा जो अभी हमने समझा वाइंडिंग और कोर को, ये पूरी चीज़ों को हम मर्ज कर देंगे इसमें, किसमें इस केप्ट कर देंगे इसको, एक बॉक्स में इसको केप्ट कर देंगे। और उस बॉक्स में क्या भरा रहता है, क्या भरा रहता है? अरे Transformer ऑयल भरा रहता है। क्या भरा रहता है? Transformer ऑयल भरा रहता है। क्या भरा रहता है? Transformer ऑयल। क्या बोलते हैं इसको? Transformer ऑयल। इसी को बोला जाता है मिनरल ऑयल। समझो, समझो बात को। बात है 1980 के आसपास की। अमेरिका में क्या हुआ कि ये Transformer ऑयल जो था सस्ता मिल जाता था, तो जो सस्ती कंपनियां थी वहाँ पे, ठीक है, कम पैसे में चिप्स वगैरह खाना वगैरह जो बनाती थी, वो लोग क्या करने लगे कि खाना बनाने में इसे ऑयल को यूज करने लगे, खाना बनाने में Transformer ऑयल को यूज करने लगे। और लोग क्या हुए, खा खा के मरने लगे। लोग क्या हुए, खा खा के मरने लगे। क्यों, क्या वजह था कि इस ऑयल को यूज करने से लोग मरने लगे? क्योंकि मिनरल ऑयल में एक मेन जो इसका कॉन्स्टिट्यूएंट होता है, कंपोनेंट होता है, जिसको बोलते हैं पॉलीक्लोरिनेटेड बाईफेनिल। समझो समझो समझो, क्या बोलते हैं इसको? पॉली पॉलीक्लोरिनेटेड फेनिल, पॉलीक्लोरिनेटेड बाईफेनिल। ये टॉक्सिक नेचर का होता है। कैसा? टॉक्सिक, जहरीला। ये कैसा होता है? जहरीला होता है, पॉइजनस होता है। जो मेन कंपोनेंट होता है मिनरल ऑयल का, ये पॉलीक्लोरिनेटेड बाइफेनिल जहरीला होता है, टॉक्सिक होता है। इसकी वजह से ही लोगों की जान जाने लगी। बात उन्नीस सौ अठहत्तर उन्नीस सौ अस्सी की। अमेरिका में क्या किया गवर्नमेंट ने, इसको बैन कर दिया, इस ऑयल को Transformer यूज करने से बैन कर दिया था। क्लियर? इसी को बोलते हैं PCB. PCB stand for physics chemistry biology. अरे बात फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी नहीं, यहाँ पे पॉलीक्लोरिनेटेड बाइफेनिल है। क्लियर? अच्छा ठीक है सर, ऑयल को क्यों यूज कर रहे हैं? अब देखो ऑयल को यहाँ पे यूज करने का पर्पस, ऑयल को क्यों यूज कर रहे हैं, समझो समझो। ऑयल को यूज करने का जो पर्पस, डायग्राम बड़ा गंदा बनाते हैं, ऑफलाइन क्लास में बड़ा अच्छा बनाते हैं, ऑनलाइन में गंदा बनाते हैं। ठीक है, अब ये जो ऑयल है ये क्या करेगा कि जब Transformer वर्क कर रहा है, Transformer जब वर्क कर रहा है उस टाइम पे जो हीट इसमें जनरेट हो रहा है उसको कूल करने के लिए इस ऑयल को क्या करते हैं हम लोग Transformer में यूज करते हैं। इस ऑयल को हम क्या करते हैं Transformer में यूज करते हैं, तो क्योंकि जो हीट यहाँ पे जनरेट हो उसको कूल कर दे। अच्छा, तो ऑयल सर इसको कैसे कूल करता है, समझो समझो लोग क्या समझते हैं इसको बनाया जाता है इसको पकड़ने के लिए। अरे बेवकूफ़, इसको पकड़ने के लिए नहीं बनाया जाता है। होता क्या है कि Transformer का ऑयल जब हीट करेगा तो हमको मालूम है जो चीज़ गर्म हो जाती है वो ऊपर उठती है, ठंडी चीज़ें नीचे आती हैं। तो यहाँ का जो ऑयल है, यहाँ का जो ऑयल है ये जब गर्म हो जाएंगी तो ऊपर उठेंगी कि नहीं उठेंगी? उठेंगी ना, इधर भी ऊपर की तरफ उठेंगी। ये जब गर्म ऑयल ऊपर की तरफ उठेगा तो यहाँ पे स्पेस मिलने की वजह से इस तरफ एयर का ऑयल का फ्लो होगा, यहाँ भी ऑयल का फ्लो होगा। अब जब ऑयल का फ्लो यहाँ से होगा और इस पाथ से होकर जब ऑयल गुजरेगा, इस पाथ इस, इस पाथ से जब ऑयल गुजरेगा तो ये जो रॉड लगा हुआ है, सर्कुलर रॉड जो लगा हुआ है इसमें, जो कि हॉलो है, ये किसके कांटेक्ट में है? एटमॉस्फेयर में कांटेक्ट में है। इसका मतलब ये कैसा होगा? ठंडा रहेगा। ये रॉड कैसा रहेगा? ठंडा रहेगा, क्योंकि बाहर का एटमॉस्फेयर क्या है? ठंडा है। अरे कितना भी गर्म होगा लेकिन अंदरवा से तो ठंडा ही रहेगा ना। अरे अंदरवा काम चालू है, गर्मी बनी हुई है, बाहरवा थोड़ी ना कुछ हो रहा है, ठीक है। गर्मी हो, बरसात हो, ठंडी हो, कुछ भी, लेकिन बाहर वाला तो अंदर से ठंडा ही रहेगा, अंदर के मुकाबले बाहर वाला ठंडे रहेगा। अब क्या होगा कि जब ये ऑयल यहाँ से होके गुजरेगा, ऑयल यहाँ से होके गुजरेगा तो ये ऑयल कैसा हो जाएगा? ठंडा हो जाएगा, कूल हो जाएगा, टेम्परेचर इसका कम हो जाएगा। फिर ये ऑयल क्या आ जाएगा? अंदर आ जाएगा Transformer में। और ये प्रोसेस ऐसे इधर भी होगा, ये प्रोसेस कंटिन्यूअस चलता रहेगा, गर्म ऊपर उठता रहेगा, इस रास्ते से ठंडा होकर अंदर आता रहेगा, अंदर आता रहेगा, और जैसे जैसे ठंडा होकर अंदर आता रहेगा, ये जो हीट हो रहा है Transformer जब वर्क कर रहा है, ठीक है, तो इस हीट को क्या करेंगे? कूल करने का काम करेगा कौन? Transformer oil. और ये ज़्यादा गर्म नहीं हो पाएगा, दगेगा फटेगा नहीं। जब कभी ऑयल कम हो जाता है, ऑयल कम हो जाता है तो क्या होता है? ब्लास्ट हो जाता है, Transformer दग गया, बोलते हैं ना दग गया, बत्ती गुल, ठीक है। अच्छा, तो सर ये क्या है? होता क्या है कि जब ट्रांस ऑयल जल रहा है, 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 तो क्वांटिटी ऑयल की क्या हो जाती है? कम। जब यहाँ पे ऑयल की क्वांटिटी कम हो जाती है तो इस क्वांटिटी को, इस स्पेस को भरने के लिए इधर क्या होता है? रिजर्व रहता है ऑयल। ये ऑयल यहाँ से मूव करके इसमें आ जाएगा और इसमें ऑयल क्या हो जाएगा? फिर से कंप्लीटली फुल हो जाएगा। यहाँ पे रिजर्व ऑयल रखा है ताकि जितना स्पेस Transformer के अंदर ऑयल का कम हो वो स्पेस को तुरंत फुल कर दे ये रिजर्व ऑयल, ठीक। अच्छा सर ये क्या होता है फिर? अरे जब कभी भी Transformer के ऑयल को चेंज करना होगा तो यहाँ से क्या करेंगे, टैप रहता है, टैप को ओपन कर देंगे, सारा ऑयल निकल जाएगा, फिर से नया ऑयल ऊपर से फिल कर देंगे। क्लियर? अच्छा सर ये क्या होता है? ये ये अरे बेवकूफ़ों, सप्लाई आती है, तीन सप्लाई आती है, कौन कौन सी? एक तो होती है फेज, एक क्या होता है, न्यूट्रल, ठीक है, एक होता है फेज, एक कौन होता है? न्यूट्रल, ठीक, और एक क्या होता है? अर्थ। फेज होता है, न्यूट्रल होता है और अर्थ होता है। फेज होगा, न्यूट्रल होगा और अर्थ। फेज मेन सप्लाई जो आई, न्यूट्रल सप्लाई होके जिस रास्ते से गई, अर्थ जिसको अर्थ कर देते हैं, क्लियर। वो तो एक अलग टॉपिक हो गया फेज न्यूट्रल अर्थ के बारे में, ठीक। Transformer का जो वर्क था, Transformer कैसे बनता है, किस फिनोमेना पे बेस्ड है, किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है, वर्क फंक्शन क्या है, Construction कैसा है, ऑयल का जो यूज है, कौन सा ऑयल यूज करते हैं, प्राइमरी वाइंडिंग किसकी बनी होती है, सेकेंडरी वाइंडिंग किसकी बनी होती है, प्राइमरी वाइंडिंग सेकेंडरी वाइंडिंग क्यों होती है, नंबर ऑफ वाइंडिंग कम करने से ज़्यादा करने से क्या फर्क पड़ेगा, कोर कैसा होता है, कोर लेमिनेटेड क्यों होता है, Eddy current क्या होता है, जितने भी क्वेश्चन इससे बन सकते हैं हमने सारी चीज़ें कवर करने की कोशिश की है। इसके अलावा अगर कोई चीज़ छूट जा रहा है तो तुम लोग कमेंट बॉक्स में जरूर पूछना, हम जवाब देंगे, ठीक है। हो गया, थैंक यू।